नमस्कार आप सभी को, मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में। दोस्तों, libraryscience objective question answer की जो सीरीज चल रही है, इसमें हमने 1521 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है। आज हम उसके आगे के प्रश्नों को देखेंगे। एक इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए, मेरी एक बहन ने जो है कमेंट मुझे किया था कि सर आप, अ, इसका इंग्लिश और हिंदी दोनों में जो है करिए। तो देखिए, मैं इंग्लिश हिंदी दोनों में आपको करा सकता हूँ, लेकिन जो है इसमें बहुत अधिक जो है समय जाएगा। जो 30 मिनट की वीडियो बन रही है वो सीधे 1 घंटे की हो जाएगी। तो आप भी कहेंगे कि जो है सर 20 या 40 क्वेश्चन ही बताते हैं, लेकिन समय जो है 1 घंटे से अधिक ले ले रहे हैं। तो मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता। मैं सभी भाई बहनों को बताना चाहूँगा कि आगे से जितने भी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे इंग्लिश में मिलेंगे, आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में मिलेंगे। तो आप इसे अपने से स्वतः, अ, वीडियोस को रोक के या तुरंत जो है आप गेस कर सकते हैं कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन को। 30 मिनट की ये सीरीज रहेगी, तो शुरू से लेकर लास्ट तक इसे ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आज का हमारा है, एंटोलॉजी का अर्थ है। एंटोलॉजी का क्या अर्थ होता है? तो एंटोलॉजी होता क्या है पहले इसे समझिए। इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेजों को जो है उचित रूप में पूर्व परिभाषित श्रेणियों में जो है वर्गीकृत करने की समस्या को हल करने के स्थान के रूप में एक स्वचालित दस्तावेज वर्गीकरण पद्धति, अ, जो है एंटोलॉजी पद्धति का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो इसका right answer option A, classification of internet based document. यानी कि मैं बताऊंगा नहीं, एक ही चीज़ पढ़ूंगा सिर्फ, समय नुकसान होगा। इंटरनेट आधारित प्रलेखों का वर्गीकरण। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी वर्गीकरण पद्धति पूर्ण रूप से है? पूर्ण रूप से है। तो ये जो है इसमें आप पहले समझिए, ये क्वेश्चंस जो है आरपीएससी 2016 में इसे पूछा गया था, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे मेंशन किया है। इसमें जो है राइट आंसर इसका 2 होगा। ठीक है, अब इन्होंने क्या माना है ये तो मुझे भी ध्यान में नहीं है, लेकिन शायद इसे डिलीट इन्होंने कर दिया होगा इस क्वेश्चन को, क्योंकि इसमें, अ, दो राइट क्वेश्चंस हैं, राइडर्स इंटरनेशनल, अ, वर्गीकरण और जो है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस वर्गीकरण। ठीक है, क्योंकि सूची या गिनती वर्गीकरण के लिए गणना योजना के अनिवार्य रूप में जो है की जाती है। अनुसूचियां होती हैं जिसे अतीत, वर्तमान और प्रत्याशित भविष्य के सभी विषयों को जो है शामिल किया जाता है। इसका मतलब यह है कि विभिन्न विषयों के वर्ग संख्याओं की गणना की जाएगी। अनुसूचियों में किसी संख्या का निर्माण करने की गणना की जाती है। अनुसूचियों में किसी संख्या का निर्माण करने के लिए आम आइसोलेट के अलग-अलग पूरक कार्यक्रम नहीं होते हैं। वर्गीकरण की इस प्रजाति का जो है एक अच्छा उदाहरण लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन है और ये जो है 45 खंडों में, 45 खंड में और इसमें 11,300 पृष्ठों का एक विस्तृत शेड्यूल्स है तथा इसकी प्रजाति का एक जो है अन्य सदस्य जो है राइडर्स इंटरनेशनल वर्गीकरण है, यह भी विस्तृत शेड्यूल्स है। ठीक है, तो मेरे हिसाब से इसका राइट आंसर दोनों होगा। ठीक है, ये दोनों इसके राइट आंसर हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि वर्गीकरण पद्धति के प्रेरणता को क्या कहा जाता है? तो क्लासिफिकेस्ट जो है कहा जाता है, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, माइक्रो दस्तावेज के लिए विस्तृत वर्गीकरण की आवश्यकता होती है, यह वर्गीकरण कौन सा है? यह वर्गीकरण जो है कौन सा है? तो डेप्थ वर्गीकरण। रंगनाथन ने जो है शोध संदर्भ, शोध संदर्भ के संदर्भ की गहराइयों के लिए जो है वर्गीकरण की आवश्यकता बताते हुए कहा कि सूक्ष्म विषयों की गहनता वर्गीकरण योजना संचार की श्रृंखला में एक कड़ी के रूप में अलग-अलग व्यक्तियों द्वारा शोध में रिले शोध को रोकने की लिए जो है आवश्यक है। किसी विषय के सभी पहलुओं को एक साथ लाने के लिए गहराई वर्गीकरण योजना की भी आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि उद्भव के अनुसार कला, कलानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि अरेंज इसे करना है, कब किसका क्या निर्माण हुआ। तो सबसे पहले जो है यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन, ठीक है, यानी कि यूडीसी की बात की जाए तो ये 1905, ठीक है, 1905। उसके बाद आपका सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन जो है 1906 में आया, 1906 में आया। फिर कोलन क्लासिफिकेशन महोदय रंगनाथन महोदय के द्वारा जो है 1933 में लाया गया। फिर बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन जो है ये 1935 में लाया गया। तो चार तीन दो एक इस हिसाब से होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी में है चार तीन दो एक। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक पुरानी वर्गीकरण विधि है? सबसे पुरानी वर्गीकरण विधि पूछ रहा है, तो इसमें ऑप्शन ए डीडीसी है, ठीक है, यानी कि डेवी डेसिमल क्लासिफिकेशन। बोलचाल की भाषा में इसे हम डेवी दशमलव प्रणाली कहते हैं, जिसे 1876 में मेलवी डेवी के द्वारा अमेरिका में पहली बार प्रकाशित एवं स्वामित्व पुस्तकालय वर्गीकरण प्रणाली है। ये मूल रूप से ये चार पृष्ठ के परिचय में जो है वर्णित है। इसमें इसके जो है कई संस्करणों में विस्तार किया गया है और 23 प्रमुख संस्करणों के माध्यम से इसमें संशोधन किया जा चुका है। और 2011 में नवीन मुद्रित संस्करण है इसका। इसका ऑनलाइन संस्करण को जो है वेब डीबी के नाम से जाना जाता है। और यूडीसी जो दे रखा है इसमें, तो ये 1905 है, हेनरी ला फाउंटेन और पाउल आउटलेट के द्वारा इसे किया गया। सीसी जो है रंगनाथन महोदय 1933 और बीसी जो है हेनरी ई बिल्स के द्वारा जो है 1935 में किया गया। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी की अनुक्रमणिका को कहा जाता है। डीडीसी की अनुक्रमणिका को जो है क्या कहा जाता है, इंडेक्स को क्या कहा जाता है? तो इंडेक्स को जो है रिलेटिव इंडेक्स कहा जाता है, यानी कि सापेक्ष अनुक्रमणिका के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति का नवीनतम संस्करण है। कौन सा नवीनतम संस्करण है? नवीनतम संस्करण है तो मुक्त पक्षात्मक, ऑप्शन सी। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, अपुपा विधि डैश से संबंधित है। अपुपा विधि जो है किससे संबंधित है बताइए। तो राइट आंसर ऑप्शन बी, अपुपा विधि जो है वर्गीकरण से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि समान विषयों के प्रलेखों को एक स्थान पर एकत्र करने की प्रक्रिया को कहते हैं। समान विषयों के प्रलेखों को एकत्र करने की प्रक्रिया को कहा जाता है तो वर्गीकरण। अगला प्रश्न है, डीडीसी निम्न में से डीडीसी का कौन सा वर्गांक सही अनुक्रम है? तो डीडीसी का सही वर्गांक जो है ऑप्शन ए ही है, तीन सौ पचपन, उनचास, पचपन, चौंसठ, नौ, ऑप्शन ए। जब तक डीडीसी बुक आपके सामने नहीं रहेगी इसे नहीं समझ पाएंगे। आगे देखते हैं, शब्द पुस्तकालय किस शब्द से बना है? पुस्तकालय जो है किस शब्द से बना है? तो लाइब्रेरी शब्द से बना हुआ है, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि द्विबिंदु वर्गीकरण छठवें संशोधित संस्करण के मुख्य वर्ग ओ साहित्य में पी थ्री निम्नलिखित में से किसको दर्शाता है? पी थ्री जो है किसको दर्शाता है? तो ये जो है पी थ्री जो है लेखक पक्ष को दर्शाता है। समझिए पहले बात को। ओ साहित्य को जो है शायद मैंने नीचे टाइप कर हाँ कर रखा है। लिट ओ जो है साहित्य नीचे दे रखा है, P, P two, P three, P four करके दिया हुआ है। और पी में जो है लैंग्वेज, फिर जो है टू में फॉर्म, और थ्री में जो है ऑथर, और फोर में जो है वर्क को सम्मिलित किया जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, किस वर्गीकरण पद्धति में विशेष सहायक क्रियाएं स्थानीय रूप से पुनरावर्ती विशेषताएं इंगित करती हैं? इंगित करती हैं तो यूडीसी में जो है करती हैं सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकरण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कॉमन एक्सलरी का जो है संपादकों के शब्दों में जो है आमतौर पर आवर्तक विशेषताओं को जो है निरूपित करते हैं, जिसका अर्थ है कि वे सभी विषयों के लिए समान हैं। विशेष सहायक स्थानीय स्तर पर आवर्तक विशेषता को जो है निरूपित करता है, जिसका अर्थ होता है कि कुछ विषयों के लिए विशेष रूप से केवल हम पहले सहायक देखेंगे और फिर विशेषक सहायक को देखेंगे। तो ये यूडीसी में है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि ऐसा वर्गीकरण जिसमें विषय या प्रकार या इन दोनों अथवा अन्य मान्य तार्किक क्रम के अनुसार पुस्तकों या पुस्तकालय सामग्रियों का समायोजन किया जाता हो कहलाता है। क्या कहलाता है? तो पुस्तक वर्गीकरण कहलाता है, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, सामान्यतः डीवी डीवी डेसिमल क्लासिफिकेशन में स्टैंडर्ड सब डिवीजन से पूर्व किस अंक का उपयोग किया जाता है? तो शून्य का किया जाता है, या क्वेश्चन आपसे पूछ दे नवीन शून्य का भी होता है। आ, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है, लेकिन किसी पेपर में ये चीज़ पूछा गया है, तो नवीन शून्य का उपयोग किया जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, वर्गीकरण शोध समूह का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यानी कि सीआरजी की बात हो रही है, तो ये लंदन में स्थित है, ऑप्शन डी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि यूडीसी में दो प्रकार की सहायक सारणियाँ जो है पाई जाती हैं, कौन कौन सी बताइए? सहायक सारणियाँ जो है पाई जाती हैं, तो सामान्य विशिष्ट दो प्रकार की पाई जाती हैं। यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन को जो है हेनरी ला फोंटेन और पॉल आउटलेट के द्वारा पहली बार अठारह सौ पंचानवे में ब्रुसेल्स में जो है प्रस्तुत किया था। और यूडीसी में दो प्रकार की एक्सेलरीज टेबल का जो है प्रयोग होता है, कॉमन और स्पेशल। ठीक है, एक स्थान पक्ष पद्धति ऑलमोस्ट फैक्टेड स्कीम है ये। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि यूडीसी में सामान्य एकलों को कहा जाता है। यूडीसी में जो है सामान्य एकलों को क्या कहा जाता है? तो कॉमन एक्सिलरी टेबल कहा जाता है, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी तेईसवां संस्करण जो है में प्रयुक्त वाक्य वाक्यांश सामान्य एकल का समतुल्य पद है। डीडीसी में आ, का जो तेईसवां संस्करण है वाक्यांश सामान्य एकल का समतुल्य पद है, तो मानक उप विभाजन है, standard sub division, option C. आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कर रहा है कि क्लासिफिकेशन शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से उत्पन्न हुआ है? तो क्लासिस से हुआ है, ऑप्शन डी। और वर्गीकरण शब्द जिसे अंग्रेजी भाषा में क्लासिफिकेशन कहते हैं, जो लैटिन भाषा के क्लासिस शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है वर्ग, यानी कि क्लास से बना है। इस, इस शब्द का प्रयोग जो है प्राचीन रोम में संपादित पद प्रतिष्ठा तथा महत्व की दृष्टि से महत्व मनुष्य में जो है डाइकोटॉमी प्रथा के जो है अनुसार दो श्रेणियों में विभक्त करने के लिए किया जाता था। इस प्रकार क्लासिस शब्द का अर्थ वस्तुओं के एक समूह को किसी समान गुण एवं विशेषताओं के अनुसार जो है भिन्न वर्ग में रखना होता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डेवी दशमलव वर्गीकरण मानव ज्ञान को विभाजित करता है। मानव ज्ञान को जो है विभाजित करता है, तो ये टेन बेसिस कैटेगरी में जो है करता है, दस मूल्य श्रेणियों में जो है ये करता है। और कौन-कौन सी श्रेणियां हैं शायद नीचे दिया हुआ है, यहाँ पे देख लीजिए। डीडीसी में जो है ट्रिपल जीरो, जीरो से नाइन हंड्रेड तक जो है मुख्य वर्ग है और तीन सारांश है, पहला, दूसरा और तीसरा यहाँ पे दिया हुआ है। पहले सारांश में जो है क्या-क्या है आप इसे देख लीजिएगा वीडियो को रोक के। और दूसरे सारांश में जो है प्रत्येक के लिए जो है दस से जो है हंड्रेड डिवीज़न में विभाजित किया गया है और तीसरे में जो है हज़ार खंड जो है दिए गए हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डेविड दशमलव वर्गीकरण के इलेक्ट्रॉनिक संस्करण के रूप में जाना जाता है। इलेक्ट्रॉनिक संस्करण के रूप में जाना जाता है तो वेब डेवी के नाम से जाना जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है यूडीसी में अंकन प्रणाली है। यूडीसी में जो है अंकन प्रणाली है, तो यूडीसी में जो है मिश्रित अंकन प्रणाली है। अगला प्रश्न है, डेवी दशमलव वर्गीकरण पहली बार डैश में प्रकाशित किया गया। डीडीसी जो है पहली बार कब प्रकाशित किया गया? तो अठारह सौ छिहत्तर में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, डीडीसी उन्नीसवें संस्करण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी तालिका में अग्रक्रम अग्र अग्रताक्रम तालिका का जो है प्रावधान है? तो तालिका वन में ऑप्शन ए। और मानक उप विभाजन डीडीसी जो है उन्नीसवें संस्करण में जो है टोटल सात टेबल हैं, ठीक है, टोटल सात टेबल हैं।
टेबल वन जो है स्टैंडर्ड सब डिवीज़न जो है, है और ये सारणी स्वतंत्र रूप के रूप में प्रयोग होने वाली सारणी है, अर्थात इनका जो है प्रयोग करने के लिए निर्देश की आवश्यकता नहीं होती है। इस सारणी को आ, के अंक को जो है कभी अकेले प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है, प्रत्येक अंक को जो है डैश के साथ, ठीक है, इस तरीके से डैश के साथ जो है दिए गए हैं। विशिष्ट विषय के साथ जोड़े जोड़ने पर जो है डैश जो है स्वतः ही समाप्त हो जाता है। टी टू जो है वो भौगोलिक क्षेत्र के लिए है। टी थ्री जो है साहित्य विशेष के उप विभाजन से रिलेटिव है। टी फोर जो है भाषा विशेष के उप विभाजन से है। टी फाइव जो है प्रजाति मानववंशी एवं राष्ट्रीयता से रिलेटिव है। टी सिक्स जो है लैंग्वेज से है और टी सेवन जो है ये व्यक्ति से रिलेटिव है। यहाँ पे दे भी दिया है हमने। आगे देखते हैं डी सी सी के छठवें संस्करण में एशियाई में एन निम्न में से किसका प्रतिनिधित्व करता है? एन जो है किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो ये सीरियल का जो है करता है, ऑप्शन बी एन जो है। और यम जो है एन यहाँ पे सीरियल के लिए करता है और यम जो है ये पीरियोडिकल्स के लिए करता है। P E R I O D I C A L periodicals के लिए करता है। और एन बताया ही आपसे, एम और जो है पी जो है कॉन्फ्रेंस के लिए करता है। डब्लू जो है डब्लू जो है ये बायोग्राफी के लिए करता है और एक्स जो है ये वर्क के लिए करता है, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी के तेईसवें संस्करण में कौन सी टेबल नेशनल एवं एथेंटिक्स ग्रुप के लिए है? एथेंटिक्स ग्रुप के लिए है, बताइए। तो टेबल फोर अभी आपको मैंने पीछे भी आ, कुछ समय पहले भी बताया था, शायद ऊपर के दो तीन क्वेश्चन पहले ही बताया था कि टेबल सात तक के बारे में बताया था, और यहाँ पे भी टेबल दिया गया है, तो टेबल फोर देख लीजिए। व्यक्ति व्यक्तिगत भाषाओं और भाषा भाषा परिवारों के उपविभाजन। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है कि सीसी में हाइफन हाइफ हाइफन किस डिवाइस के लिए जो है प्रयुक्त किया जाता है? हाइफन जो है किस डिवाइस के लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो सुपर इम्पोजिशन डिवाइस के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अक्षर सीसी छठ यानी कि छठवें में intra array difference phase relation के लिए जो है प्रस्तुत प्रयुक्त जो है किया जाता है, प्रयुक्त किया जाता है, तो डब्लू किया जाता है, ऑप्शन सी। ठीक है, आ, इसमें जो दिया हुआ है ऑप्शन, ऑप्शन ये टी दिया हुआ है, ये टी जो है ये जनरल के लिए दिया जाता है। ठीक है, सीसी के छठवें में इंट्रा अरे डिफरेंस के लिए जो है डब्लू का प्रयोग किया जाता है, मगर जो टी दिया हुआ है ये जनरल के लिए दिया जाता है, और यू जो दिया हुआ है ये बेसिस, बेस के लिए जो है दिया जाता है, और वाई जो दिया जाता है ये, ये याद ठीक से मुझे शायद नहीं आ रहा है, चलिए कभी और याद आएगा तो बता दूंगा आगे क्वेश्चन में। आगे है कि फोनिक्स शेड्यूल किस वर्गीकरण प्रणाली से संबंधित है। फोनिक्स शेड्यूल के बारे में जो है पूछ रहा है, तो ये डीडीसी से है, हाँ डीडीसी से संबंधित है। फोनिक्स शेड्यूल का प्रथम प्रयोग जो है डीडीसी के जो है सोलहवें संस्करण में, सोलहवें संस्करण में जो है आ, किया गया था। डीडीसी का को जो है अप टू डेट करने के लिए महत्वपूर्ण दृष्टिकोण है। कुछ कार्यक्रम जो पुराने हैं उनको पूरी तरीके से नए वर्गीकरण के साथ जो है बदल दिया जाता है और नए शेड्यूल्स जो है पूरी तरीके से तैयार हो जाते हैं। नष्ट हो चुके पुराने शेड्यूल्स को जो है फोनिक्स शेड्यूल के नाम से जाना जाता है। आप समझ गए होंगे। दोस्तों एक चीज़ और बताऊं, जल्दी जल्दी बोलने में हो सकता है मेरे मुंह से कुछ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन निकल जाए। वैसे कोशिश तो बिल्कुल नहीं रहती है कि कोई भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मैं आपको दूं, लेकिन फिर भी अगर किसी तरीके की रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाती है तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसमें सुधार कर पाऊँ। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, तो समझ गए होंगे कि फोनिक्स शेड्यूल्स जो है क्या होते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, 1933 में प्रकाशित कोलन क्लासिफिकेशन का प्रकाशक कौन था? प्रकाशक पूछ रहा है यहाँ पे, तो मद्रास पुस्तकालय संघ था, एम एल एक था, option A, sorry option B. इसे थोड़ा सा आप समझिए पहले। इसका जो पहला संस्करण था सीसी का, ये 1933 में मद्रास पुस्तकालय संघ द्वारा प्रकाशित किया गया था। इसका दूसरा संस्करण 39 में, तीसरा संस्करण जो है 50 में, और चौथा संस्करण जो है 52 में, पांचवा संस्करण 57 और छठा संस्करण जो है 60 और रीप्रिंट 63। याद करने का आपको तरीका मैं बताऊं, एक मोबाइल नंबर जो होता है उस तरीके से इसे याद करिए। सबसे पहले तैंतीस तैंतीस, ठीक है, उसके बाद थर्टी नाइन, इस तरीके से आप लिख के याद करेंगे आपको बहुत अच्छी तरीके से याद हो जाएगा, ठीक है। बावन और फिर जो है सत्तावन, सत्तावन, साठ, फिर तिरसठ, यानी कि हाँ thirty three, ninety, thirty nine, fifty, fifty two, fifty seven, sixty, sixty three, इस तरीके से मोबाइल के सीक्वेंस के रूप में याद करेंगे तो याद हो जाएगा। और सातवां संस्करण जो है एट्टी सेवन है, ठीक है, सातवां संस्करण जो है एट्टी सेवन है, जिसे Sharda Ranganathan endowment of science के द्वारा प्रकाशित किया गया था। और जो है शारदा रंगनाथन जो है उन्नीस सौ इकसठ में स्थापित किया गया था। इसके बारे में आगे के क्लास में मैं बताऊंगा जब उसका क्वेश्चन आएगा तो। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि कोलन क्लासिफिकेशन का चतुर्थ संस्करण किस वर्ष प्रकाशित हुआ? किस वर्ष प्रकाशित हुआ? तो बावन में, अभी ऊपर बताया है कि याद करने का सबसे अच्छा तरीका। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि सीसी में जीवन, जीवनी को दर्शाने हेतु कौन सा चिन्ह एशियाई के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? एशियाई के रूप में प्रयुक्त किया जाता है तो डब्लू को किया जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, अभी आपको मैंने बताया ही था थोड़ी देर पहले ही कि बायोग्राफी जो है डब्लू में है, एम में जो है प्री, प्रियो, पीरियोडिकल है, एन में जो है सीरियल है, पी में जो है कॉन्फ्रेंस है, डब्लू में जो है बायोग्राफी है, एक्स में जो है वर्क है, एस में जो है स्टैटिक्स है, वी में जो है हिस्ट्री है, के में जो है इंसाइक्लोपीडिया है, ए में जो है बिब्लियोग्राफी है, आर में जो है रिपोर्ट है। इस तरीके से आप इसे याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन पढ़ा कि नहीं? ये नहीं पढ़ा। आगे देखते हैं, सीसी में मुख्य वर्ग सी भौतिक, भौतिकी को जो है आगे निम्न में विभाजित किया जाता है। सीसी में जो है मुख्य वर्ग सी भौतिकी को जो है निम्न वर्ग में विभाजित किया जाता है। तो इसे जो है कैनालिकल क्लास में जो है डिवाइस किया जाता है। सी वन जो है ये फंडा फंडामेंटल से रिलेटिव है, और सी टू जो है ये पीरियोडिकल्स ऑफ मैटर से है, सी थ्री जो है ये साउंड से है, सी फोर जो है हीट से है, सी फाइव जो है लाइट रिलेशन से है, सी सिक्स जो है इलेक्ट्रॉनिक्स से है। इस तरीके से इनके सीक्वेंस हैं।
आगे चल इस तरीके से जो है उसे विभाजित किया जाता है। तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, यूडीसी में सामान्य एकलों को कहा जाता है। यूडीसी में जो है सामान्य एकलों को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन सी कॉमन एक्सिलरी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, सूची संघ, संघ सूची का सर्वप्रथम निर्माण 1901 में किसके द्वारा किया गया था? तो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा जो है किया गया था। लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस एक शोध पुस्तकालय है जो आधिकारिक तौर पर संयुक्त राज्य राज्य कांग्रेस की सेवा जो है करता है और ये अमेरिका का वास्तविक राष्ट्रीय पुस्तकालय है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे पुराना संघीय सांस्कृतिक संस्थान है। पुस्तकालय को जो है वाशिंगटन डीसी में कैपिटल हिल्स में जो है तीन भवनों में रखा गया है। इसके संग्रह सार्वभौमिक विषय प्रारूप या राष्ट्रीय सीमा तक ही सीमित नहीं है और दुनिया के सभी हिस्सों में 450 से अधिक भाषाओं में अनुसंधान सामग्री इसमें सम्मिलित की जाती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि डीडीसी में अर्थशास्त्र विषय का प्रतीक है। डीडीसी में जो है अर्थशास्त्र का क्या प्रतीक है? तो 330 है ये। ये जब डीडीसी आप खोलेंगे उनके तीनों तीनों बुक को, तब इसे आप ठीक से समझ सकते हैं। तो अर्थशास्त्र जो है 330 में आता है। क्यों? क्योंकि जो है 300 जो है ये तीन थ्री हंड्रेड जो है ये फर्स्ट समरी है, फर्स्ट समरी में आता है और थ्री हंड्रेड जो है ये सोशल साइंस से रिलेटिव है। ठीक है, ये थ्री हंड्रेड जो है सोशल साइंस से है। थ्री हंड्रेड थर्टी जो है इकोनॉमिक्स से है, जो कि सेकेंड समरी में है, ये सेकेंड समरी में है। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि फर्स्ट समरी में ट्रिपल जीरो से लेके नाइन हंड्रेड तक टेन मेजर क्लास हैं, सॉरी हंड्रेड लिख दिया मैंने, टेन क्लासेस हैं। और सेकंड समरी में जो है हंड्रेड डिवीजन है और जो है थर्ड समरी में जो है थाउजेंड सेक्शन है। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है कि डीडीसी सॉरी तालिका छः डीडीसी उन्नीसवें संस्करण संबंधित है, उन्नीसवें संस्करण संबंधित है, तो ये भाषाओं से संबंधित है। ठीक है, ये जो है भाषाओं से संबंधित है, ऑप्शन सी। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि टी वन जो है स्टैंडर्ड सब डिवीजन है, टी टू एरियाज है, टी थ्री, इस तरीके से आपको याद करना पड़ेगा, आप लिखिए। ठीक है, sub division of individual literature से है, टी फोर जो है sub division of individual language से है, टी फाइव जो है आ, रिकॉल ईच नेशनल ग्रुप से है, टी सिक्स जो है लैंग्वेज से है, टी सेवन जो है पर्सन से है, टी सिक्स जो है लैंग्वेज से है। इस हिसाब से आपको लिखना पड़ेगा, या तो डीडीसी रहेगी तो आपके समझ में आएगा। तो दोस्तों जो है वीडियो को यहीं पर रोक रहे हैं। आगे की वीडियोस जो है आ, कल की वीडियोस में देखेंगे, क्योंकि 30 मिनट का आपसे हमने जो समय मांगा था वो समय समाप्त हुआ। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार यहाँ तक देखा। आगे की वीडियोस में कल देखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ये। पूरा डीडीसी, सीसी, यूडीसी में सभी कंप्लीट कराऊंगा आपको। तो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद आपका।